सो गुड इवनिंग, क्या हाल चाल है आप लोगों के, कैसी चल रही तैयारी? ओके, ज्वाइन कर रहे हैं कुछ लोग और, बिल्कुल बिल्कुल ज्वाइन करने दीजिए, फिर बात करते हैं। तो आज का बेटा जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा Moment of Inertia। एक क्वेश्चन जनरली मिल जाता है डायरेक्ट Moment of Inertia का, रोटेशन में तो यूज होगा वो तो एक अलग चीज हो गई, but direct Moment of Inertia का एक क्वेश्चन जनरली मिल जाता है। तो सेंटर ऑफ मास और Moment of Inertia दो ऐसे टॉपिक हैं जिनसे आपको दो क्वेश्चन तक मिल सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर? तो, अ, Moment of Inertia की जब आप बात करेंगे तो कुछ तो बिल्कुल सिंपल फार्मूला बेस्ड है और कुछ में लगेगा कॉमन सेंस। ठीक है, तो चलिए देखते हैं, शुरुआत करते हैं। बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है, छोटा सा टॉपिक है, कुछ चीजें हमें ध्यान रखनी है और एक बार डिस्कस करते हैं कि वो क्या-क्या चीजें हैं। तो शुरू कर रहे हैं Moment of Inertia। फाइन। तो जब हम बात करते हैं Moment of Inertia की, तो सबसे पहले तो फॉर अ पार्टिकल, ठीक है। अब ये भाई पार्टिकल मान लीजिए आपके पास ये एक पार्टिकल है m और साथ में आपके पास एक एक्सिस होनी चाहिए, ठीक है ना, जिसके अबाउट ये घूमेगा। तो मैंने यहाँ पर एक एक्सिस बना दी है, ये रेड कलर से मैंने आपको एक्सिस दिखाई है, और ये जो मेरा पार्टिकल है ये इसके चारों ओर इस वे में घूम रहा है। फाइन। सपोज ये रेडियस are आपको गिवन है, तो आप सबको पता है कि जो हमारा Moment of Inertia of particle होता है that is M R square. Fine. बिल्कुल इसी तरह से अगर मैं बात करूँगा for a system of particles, system of particles, तो सिंपली मेरा जो आई सिस्टम आएगा that is summation M I R I square, simple ये हमारा हो जाता है। ठीक है, और इसके बाद एक और आ जाती है और ये होती है for a continuous body, I continuous body. इसमें कुछ स्टैंडर्ड बॉडीज हैं, उनको अभी डिस्कस करेंगे। आई कंटिन्यूअस बॉडी, इसके लिए जो हमारा फॉर्मूला है वो है integration R square D M. Fine. तो जो भी हमारी बॉडी है, अब कैसे एक बार समझ लेते हैं। सपोज ये हमारे पास कोई बॉडी है, इसमें हमने छोटा सा मास दिया, ये टू डी भी हो सकती है, थ्री डी भी हो सकती है। ये हमारा मास है डी एम, इसका डिस्टेंस हमने एज्यूम कर लिया, लेट से वेरिएबल डिस्टेंस है आर। तो इस छोटे से पार्टिकल का अगर मैं आपसे कहूँगा Moment of Inertia क्या हो जाएगा, ये एक पार्टिकल की तरह ट्रीट होगा, तो ये बेटा मेरे पास आ जाएगा आर स्क्वायर डी एम। और अगर मैं इसको सम कर दूँगा सारे पार्टिकल्स के लिए, that means integration, तो मेरा आ जाएगा total Moment of Inertia of a body. ठीक है, अब ये बहुत ज्यादा यूज में नहीं आता, लेकिन हाँ अब इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिलने लगे हैं, तो कैसे इनको अप्लाई करना है ये अभी आगे समझेंगे। तो ये तो बिल्कुल बेसिक था, ये सबको याद भी है। ठीक है, एक और टर्म यहीं पर समझ लेते हैं, इस पे कई बार क्वेश्चन आ जाता है, that is radius of gyration. Radius of gyration, हाँ जनरली इसे के से डिनोट किया जाता है, बट कई बार हो सकता है रेडियस ऑफ गायरेशन लिखा हो तो आपको समझ में आना चाहिए। ठीक, तो सपोज बेटा मेरे पास कोई एक बॉडी है और कोई भी एक्सेस हो सकती है, ये अंदर बाहर कहीं भी हो सकती है। ये मेरे पास एक एक्सेस है, इसके अराउंड ये बॉडी रोटेट कर रही है। लेट से इसके अबाउट Moment of Inertia है आई। फाइन, अब बहुत ध्यान से समझिएगा, और इसका मास मैं आपसे कह रहा हूँ एम। अगर मैं एक मास, हाँ जी कैसा mass, point mass M equivalent to body, इसको मैं के डिस्टेंस पर रख दूँ सच that कि इसका भी Moment of Inertia आई हो जाए। ठीक है, तो बहुत सिंपल सा ये तो कॉन्सेप्ट हो गया, बट सिंपल सी चीज समझनी क्या है, आपका जो भी Moment of Inertia है उसको एम के स्क्वायर रख दीजिए, और ये जो के आपका है यही आपका रेडियस ऑफ गायरेशन है। फाइन, तो ये आपको ध्यान रखनी है, ये बेसिक पॉइंट्स हैं। अब कुछ स्टैंडर्ड बॉडीज होती हैं जिनके बारे में हमें Moment of Inertia याद होना चाहिए, और उसमें दो चीजें इंपॉर्टेंट है, एक आपका सेंटर ऑफ मास और दूसरा आपका एक्सिस। ठीक है, तो जरा देखते हैं। तो Moment of Inertia, Moment of Inertia of standard बॉडीज। ये याद होंगी तो आधे काम तो वैसे ही हो जाते हैं, ठीक है। इनमें से फर्स्ट जो था वो हमारे पास था रिंग। ध्यान रखिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट मैंने आपसे कहा एक्सिस, ठीक है। अब एक्सिस क्या है, ये रिंग कैसे, ये एक रिंग मैंने रखा हुआ है और ये एक्सिस है जो इसके सेंटर से पास हो रही है परपेंडिकुलर इस वे में, क्लियर? हाँ जी, तो ये सेंटर से पास हो रही है। अगर इसका मास m और रेडियस r है, बिल्कुल सही बात है आपकी, तो इसका Moment of Inertia हो जाएगा एम आर स्क्वायर। ये एक यूनिफॉर्म रिंग है हमारे पास। सेकंड जो था वो है डिस्क। अब डिस्क की अगर हम बात करें तो बिल्कुल इस तरह से हम बनाएँगे, इसको हम सॉलिड दिखा देते हैं। ये हमारे पास डिस्क हो गई बेटा, और अब जो मेरी एक्सिस है वो बिल्कुल इसके सेंटर से पास हो रही है, ये एक्सिस के अबाउट घूम रहा है। ध्यान रखिएगा, अब डिस्क का मास m और रेडियस r है, तो हमारा जो Moment of Inertia होगा वो होगा M R square by two. बिल्कुल सही बात, सबको याद है। अब यहीं पे एक चीज ध्यान रखनी है, बिल्कुल रिंग के जैसे आपका एक्ट करेगा हॉलो सिलेंडर। तो हॉलो सिलेंडर अगर आप देखेंगे, मैं बहुत सारे रिंग को मिला के एक सिलेंडर ऐसे बना दूँ, हाँ ये हॉलो सिलेंडर है, ध्यान रखिएगा। तो हॉलो सिलेंडर बहुत सारे रिंग को मिलके बनेगा। अगर इस हॉलो सिलेंडर का मास m और रेडियस r है, तो जो रिंग का Moment of Inertia होता है वो ही सिलेंडर का आएगा, ठीक है। एंड सिमिलरली डिस्क की अगर मैं बात करूँ, ये रही मेरी डिस्क, तो यहाँ पर डिस्क के ऊपर डिस्क अगर रखेंगे तो क्या बन जाएगा, बहुत बढ़िया, सॉलिड सिलेंडर बन जाएगा। क्या बात है, ठीक है। तो सॉलिड सिलेंडर के लिए डिस्क के साथ साथ हम लिख लेंगे सॉलिड सिलेंडर, और ध्यान रखिएगा एक्सिस का बेटा, ठीक है। तो ये भी मेरा M R square by two आएगा, बस एक्सिस जो है वो सिलेंडर की नेचुरल एक्सिस होनी चाहिए, क्लियर। ये दो। इसके अलावा एक और है जिसमें आपको हॉलो डिस्क दी जाती है। प्लीज ध्यान दीजिएगा, ये कई तरह से पूछा जाता है, हाँ, और इसमें खूब गलती होने के चांसेस होते हैं, तो मैं कभी नहीं चाहूँगा कि आप इसे रटें, लेकिन, लेकिन अगर रटें तो फिर पूरा रटें। इसका मास m है, इनर रेडियस r1 और आउटर रेडियस r2 है, ठीक है।
Inner radius R one, outer radius R two और मास जो है वो एम है, पूरी डिस्क का नहीं, हॉलो डिस्क जो है उसका मास। अब आपका moment of inertia M R one square plus R two square by two, ठीक है। हाँ, ये ध्यान रखिएगा। कई लोग सोच रहे होंगे सर माइनस क्यों नहीं है? बेटा माइनस इसलिए नहीं है कि वो जो अंदर वाली पोर्शन जो निकला है ना उसका मास कैपिटल एम नहीं है, और यहाँ पे इस रिमेनिंग पोर्शन का मास एम दिया हुआ आपको, ठीक है। वो वाला क्वेश्चन भी करके दिखाएँगे आपको जब रिमूव्ड बॉडी वाला केस कंसिडर करेंगे। अभी स्टैंडर्ड बॉडीज हैं, इनको याद कीजिए। इसके बाद हमारे पास था, हाँ जी, एक रॉड, थिन रॉड, ठीक है। थिन रॉड की अगर आप बात करेंगे तो हमारी एक्सिस है perpendicular to rod and passing through centre, और इसका मास आपको गिवन है एम और लेंथ है एल। तो आपका moment of inertia इसका होता है M L square by twelve. Very good, सबको याद है, बहुत अच्छी बात है बेटा। और यहीं पर एक और देख लेते हैं, फिर से हमारे पास थिन रॉड है, बस हम अपनी एक्सिस को चेंज करेंगे। हमारी एक्सिस अब आ गई इस पॉइंट पर बेटा, एज से पास हो रही है, है परपेंडिकुलर टू रॉड, तो एम एल, क्लियर है। ये आपका हो जाता है M L square by three. ये स्टैंडर्ड हैं, ये आपको याद रखने हैं, क्लियर, बहुत अच्छी बात है। अब अगर देखें नेक्स्ट जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर इस पे बहुत क्वेश्चन आपको मिलेंगे। हाँ, अभी मैं रेक्टेंगुलर प्लेट ले रहा हूँ, ये है ए, ये है बी, ठीक है। हाँ, इसके चार केसेस बन सकते हैं, मैं आपको चारों ही दिखा रहा हूँ। फर्स्ट केस जो नंबर सिक्स हमने लिया है बेटा, उसमें हमारे पास ये हमारी एक्सेस है, एक्सेस इज पैरेलल, हाँ जी, ये प्लेट है हमारी thin plate, parallel to place passing through centre of mass, parallel to plate passing through centre of mass, ठीक है। ये हमारा सेंटर ऑफ मास हो गया। तो अब अगर आप देखें तो ध्यान रखिएगा बेटा, आइडेंटिकल रॉड्स में इस तरह से आप इसे ब्रेक कर लेंगे तो जो रॉड का है वही इसका आएगा और आपका आंसर हो जाएगा M A square by twelve. अगर इस शीट या प्लेट का जो मास है वो कैपिटल एम आपको दिया हुआ है। नेक्स्ट देखिएगा, बिल्कुल सेम आपके पास है, ठीक है। Yes, the only difference is जो मेरी एक्सिस है आपकी वो ये रही, ये इस वे में घूम रही है। अब अगर आप Moment of Inertia देखेंगे तो ये वाली रॉड्स आपको लेनी पड़ेंगी। इन रॉड्स की लेंथ कितनी है बेटा? बी। तो यहाँ पर आपका Moment of Inertia आ जाएगा M B square by twelve. Clear है? हाँ, प्लीज ध्यान रखिएगा ये सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है, बस लेंथ ए लेनी है या बी, ये आपको ध्यान रखना है। बहुत बढ़िया, अब एक और देख लेते हैं। हाँ जी, नेक्स्ट केस हम ले रहे हैं फिर से। ये हमारे पास प्लेट है और अब की जो हमारी एक्सिस है वो ये रही बेटा। एक्सिस जो है वो एक एच से, जैसे डोर ओपन होता है ना, वो वाली सिचुएशन है। ओके, इसका मास है एम। अब अगर आप देखेंगे तो लेंथ आपको ये वाली रॉड्स लेनी पड़ेंगी, बहुत सारी रॉड्स लेके आप ऐड कर देंगे, सब आइडेंटिकल हैं। क्लियर? तो इसका बिल्कुल सही बात है, आपका Moment of Inertia आपका कितना आ जाएगा, M A square by three H के अबाउट। क्लियर है? और इसी तरह से अगर मैं आपसे कहूँ, एक केस और देख लेते हैं। एक्सिस बेटा ये हो गई आपकी हमारी, ऐसे घूम रही है, यानी ये वाली रॉड आपको लेनी है, तभी तो बनेगी आपकी प्लेट। ठीक है, इस केस में आपका Moment of Inertia हो जाएगा M B square by three. तो रॉड का बहुत ध्यान से, शीट का बहुत ध्यान से, बाय थ्री है या बाय ट्वेल्व है ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर? चलिए अब देखिए इसके अलावा दो और बॉडीज हैं। एक बॉडी हमारे पास है हॉलो स्फीयर, और हॉलो स्फीयर जो हमारा है उसमें आप कोई भी डायामीटर ले लीजिए, अगर इसका मास m और रेडियस r है तो ये आपका हो जाएगा two by three M R square passing through centre of mass. ये एक्सिस है। क्लियर? तो ये हमारा है हॉलो स्फीयर, और फिर हमारे पास है सॉलिड स्फीयर।
और यहाँ पे हम थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करने के लिए आपको सॉलिड जो है उसको पूरा फिल करके दिखा दे रहे हैं। हाँ, बट वहाँ पे जरूरी नहीं बेटा डायग्राम में हर जगह हो, तो आपको ध्यान देना पड़ेगा। अगर इसका मास m रेडियस r और हमारी एक्सिस सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है तो moment of inertia आ जाता है बेटा two by five M R square. इतनी चीजें कम से कम आपको याद रखनी है। अब बेटा नेक्स्ट जरा समझने की कोशिश करते हैं कि मान लीजिए मेरे पास एक रॉड है, ठीक है, हाँ, और ये रॉड जो है इसकी मैंने आपको लेमडा दे रखी है। लेमडा मैं आपको कुछ भी दे सकता हूँ, लेट से ए प्लस बी एक्स, ठीक है, ए प्लस बी एक्स मैंने आपको दे दी और एक्स जो है वो मेरा डिस्टेंस है फ्रॉम ए, फाइन। और मैंने आपसे कहा कि भाई यहाँ पे इस एक्सिस के अबाउट आप मुझे moment of inertia बता दीजिए, ठीक है। तो देखिए इसको आप कैसे करेंगे, आप एक छोटा सा पार्टिकल एज्यूम करेंगे जिसकी लेंथ dx है और ये x distance पर है, क्योंकि ये इंटीग्रेशन का एप्लीकेशन हो रहा है, ठीक है। अब इंटीग्रेशन आप सबने पढ़ लिया, बड़ा आसान हो जाता है अब आपके लिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे आपका dm जो आएगा बेटा वो आ जाएगा lambda dx। Is it clear? Very good. अब यहाँ से अगर आप देखें तो moment of inertia इस छोटे से पार्टिकल का जो आएगा वो di लिख रहा हूँ उसे, और ये आपका हो जाएगा एक्स स्क्वायर डी एम, या इसी को आप लिख सकते हैं x square lambda d x. Clear है? लेमडा की वैल्यू वहाँ पे डाल दीजिएगा, जो भी दियो, ए प्लस बी एक्स दी, A plus B x square दी, कुछ भी दिया जा सकता है। और जब आपको टोटल moment of inertia निकालना है तो आप इसे इंटीग्रेट कर दीजिए, ठीक है। इंटीग्रेट करेंगे तो देखिए कैसे आएगा, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ x square A plus B x d x, limit zero से, अगर आपको लेंथ दी हुई है x is equal to zero से यहाँ पे length x is equal to L, ये आ गया आपका। क्लियर है? अच्छा एक चीज और देखिएगा, ये तो आपकी, अ, moment of inertia आ गया। अगर कोई आपसे पूछे कि भाई मास क्या है, what is the mass of this rod, तो वो भी आपको कैलकुलेट करना आना चाहिए, ठीक है। वो कैसे आ जाएगा, वो आ जाएगा integration dm, mass is simply integration dm, तो ये आपका आ जाएगा integration a plus b x d x, limit zero से एल। मैं सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, आप इसको बड़ी इजीली सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है बेटा?
हाँ, कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं आप। तो मास भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं और Moment of Inertia भी, ठीक है। इसी तरह से जैसे आपको, चलिए एक और दे देते हैं। एक आपको दिया हुआ है डिस्क, ये डिस्क है बेटा, और ये डिस्क आपकी इसमें में रोटेट कर रही है, ठीक है। और यहाँ पर आपको आर डिस्टेंस पर सिग्मा आर दिया हुआ है। सिग्मा आर अब आपको दे दिया ए प्लस बी आर, ऐसे दे देता हूं मैं, कुछ भी दिया जा सकता है, बट अभी मैंने ए प्लस बी आर दे दिया, लीनियर रिलेशनशिप दे दिया A plus B R, fine. Vary कर रही है, जैसे जैसे आप सेंटर से दूर जा रहे हैं आपकी ये वेरी कर रही है। तो अब देखिए इसके लिए मेथड क्या है, आप यहां पर एक छोटा सा रिंग एज्यूम कर लीजिए आर रेडियस का, ठीक है। तो अब आपको पता है रिंग का Moment of Inertia क्या होगा, di is R square D M. अब यहां जो सारा खेल होता है वो होता है भाई ये डी एम क्या आएगा, रिंग का, ये जो रिंग दिखा है ना आपको पिंक कलर का दिख रहा है, इस रिंग का मास कितना आएगा, ठीक है। तो टोटल मास आपके पास एम गिवन है तो अलग चीज जाती है, यहां पे तो आपको सिग्मा दिया हुआ है, तो आप कैसे लिखेंगे टू पाई आर डी आर, ये बेटा इसका एरिया है, टू पाई आर सरकमफ्रेंस और आर डी आर जो है वो इसकी थिकनेस है, तो two pi R D R into sigma, ये डी एम आ गया। तो जब आप डी आई कैलकुलेट करेंगे तो यहां क्या आएगा, देखिए R square two pi R D R और सिग्मा जो है आपका वो यहां पे लिख दीजिए, ठीक। और टोटल आई के लिए इसको हम इंटीग्रेट कर लेंगे लिमिट जीरो से रेडियस कैपिटल आर जो भी आपको दिया हो, अगर ये पूरा रेडियस आपको कैपिटल आर दिया, ठीक है। R one to R two दिया तो वो वैल्यू डाल दीजिएगा, हॉलो वाले का आ जाएगा। समझ में आ गया? चलिए बहुत अच्छी बात है। अब अगर आप इसको देखें तो ये क्या आ जाएगा बेटा, ए प्लस बी आर, एक तो ये टर्म आया सिग्मा और साथ में two pi R cube D R, और इसको आप इंटीग्रेट कर दीजिएगा जीरो से आर तक, तो आपका Moment of Inertia निकल आएगा। निकाल लेंगे, हाँ। यहां पर मास भी आप निकाल सकते हैं, इंटीग्रेशन डीएम कर लेंगे तो आपका टोटल मास आ जाएगा रेडियस जीरो से लेके आर तक। क्लियर है? तो इस तरह के क्वेश्चन मिल सकते हैं। तो वन डी हमने देख लिया, रॉड टू डी हमने देख लिया, एक और देख लेते हैं। मान लीजिए मेरे पास ये सॉलिड स्फीयर है, ठीक है, सॉलिड स्फीयर में मुझे रो आर गिवन है। हाँ, अभी मैं स्टैंडर्ड ले रहा हूं A plus B R, but कुछ भी दी जा सकती है आपको, ए प्लस बी आर, ठीक है। और अब वो आपसे अगर पूछे कि भाई मुझे बता दो कि ये सेंटर ऑफ मास से जो लाइन पास हो रही है इसका moment of inertia क्या होगा, तो अब देखो आप क्या करोगे, आप एक हॉलो शेल एज्यूम करोगे, हॉलो स्फीयर, हॉलो शेल जो भी आप कह लो ना, ठीक है, रेडियस आर है इसका, तो इसका आपका वॉल्यूम हो जाएगा four pi R square D R और इसका मास डी एम हो जाएगा rho into four pi R square D R. Is it clear? बहुत बढ़िया। अब अगर आप यहां पे देखें तो four pi R square A plus B R D R, ये हमारा डी एम है, और आर स्क्वायर डी एम अगर मैं लिखूं तो मैं आर स्क्वायर से इसे मल्टीप्लाई कर दूंगा, ये मेरा आर स्क्वायर डी एम आ गया। और अगर मैं इसे इंटीग्रेट कर देता हूं तो मेरा moment of inertia आ जाएगा, ठीक है, किसका, सॉलिड स्फीयर का। तो बहुत सारे शेल मिला के एक के ऊपर एक के ऊपर एक मिलाते चलिए, ये देखिए मैं आपको दिखाते चलता हूं, तो आपका ये क्या बन जाएगा, ये आपका बन जाएगा सॉलिड स्फीयर। तो ये तीन मैंने आपको एग्जांपल दिखा दिए, कब वॉल्यूम लेना है, लेना है तो कैसे लेना है, ठीक है ना। ये रहा आपका four pi R square D R. Area लेना है तो कैसे लेना है, एरिया लेना है two pi R D R, और लेंथ आपको पता है वो डी एक्स से काम चल जाता है। क्लियर है? बिल्कुल इसे नोट कीजिए। अब देखिए एक ये क्वेश्चन है, ये आपके पास अल्फा एंगल पे एल लेंथ की रॉड और इसका मास एम आपको गिवन है, और इसको आपने इस एक्सिस के अराउंड अगर आप घुमा रहे हैं, so what is moment of inertia, ठीक है। तो एक्चुअल में ये इस तरह से घूमेगी, ये इसका टॉप घूम रहा होगा, हाँ जी, ये कोन फॉर्मेशन होगा, ठीक है। तो आपको moment of inertia बताना है। तो इसका भी तरीका वही है बेटा, देखिए बहुत सिंपल सा है। आप क्या कीजिए, ये एक लेंथ ले लीजिए, ठीक है। हाँ, मान लीजिए मैंने छोटी सी लेंथ ले ली डीएल, फाइन, और ये मेरी इस डिस्टेंस पर है एल पे। तो अगर मैं यहां से एक्स देख रहा हूं तो एक्स कितना हो जाएगा बेटा, हाँ, एक पार्टिकल एज्यूम किया ना मैंने, ये पार्टिकल एज्यूम किया, इस पार्टिकल का डिस्टेंस एक्सिस से देखूँगा तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, एल साइन अल्फा। ये समझ में आया बेटा? एल साइन अल्फा ये हमारे पास एक्स आ गया, ठीक है, बिल्कुल। अब यहाँ से बेटा मैं डीएम, डीएम लिख लेंगे, m by total length L into DL. ये समझ में आया? M by L into DL, ये हमारी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ये डीएम हो गया, ठीक है। और अब क्या करें, x square, x square DM, ये हमारा डीआई हो गया। ये किसका हो गया, इस छोटे से, हाँ जी, ये जो छोटा सा आपको ये दिख रहा है ना, ये, ये देखिए पार्टिकल जो दिख रहा है, इसका Moment of Inertia। और ऐसे बहुत सारे पार्टिकल के Moment of Inertia को अगर आप ऐड करते चलेंगे तो क्या आ जाएगा आपका, बिल्कुल सही बात है, आपका टोटल रॉड का Moment of Inertia आ जाता है। क्लियर है, ये समझ में आ रहा है? हाँ। तो अच्छा, एक तो ये तरीका हो गया। अब इसको आप कई बार बड़े सिंपल वे में ऐसे कर सकते हैं। आप कहते हैं सर ये मेरे पास डीएम है, है ना, डीएम है, ओके। तो एक पार्टिकल अगर मेरा यहाँ पे इस वे में घूम रहा है, फिर दूसरा पार्टिकल इस वे में घूम रहा है, बिल्कुल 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 सही बात है आपकी, ठीक है ना। फिर ऐसे पार्टिकल घूम रहा है, तो बहुत सारे पार्टिकल का अगर मैं सम ले लूँ तो समेशन करना पड़ेगा, तो इंटीग्रेट करना पड़ेगा, ठीक है, बिल्कुल। जब आप इसे इंटीग्रेट करेंगे तो आप देखेंगे ये आपका आ जाएगा M L square by three sine square alpha. ये आपका Moment of Inertia, ये मैं आपकी प्रैक्टिस के लिए छोड़ रहा हूँ। हाँ, मैंने एक बार पहले आपको कराया हुआ है, बट एक बार फिर से, क्योंकि ये इस तरह का है कि ये डायरेक्टली आ सकता है, ठीक है। अब देखिए इसको चेक करने का तरीका क्या होता है। अगर मैं, मान लीजिए मुझे बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, अगर मैं अल्फा को ऐसे कर दूँ 90 डिग्री, मान लीजिए आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो आप अल्फा की वैल्यू 90 डिग्री डालिए, आई कितना आ गया, M L square by three. इसका मतलब मेरा ये वाला आंसर सही है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि एक ही आंसर है, बट कई बार चार में से एक ऑप्शन आपको डायरेक्टली इस वे में मिल जाता है। आप 90 डिग्री कीजिए और इस रॉड को अगर आप वर्टिकल जीरो कर देंगे ऐसे करके, अल्फा की वैल्यू जीरो ले लीजिए, तो क्या आ जाएगा, जीरो हो जाएगा, Moment of Inertia आपका जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिल सकते हैं। तो बेटा, आ, नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपको मिलते हैं वो मिलते हैं थ्योरम्स पे। दो थ्योरम आपकी हैं। फर्स्ट है पैरेलल एक्सिस थ्योरम। हाँ जी, पैरेलल एक्सिस थ्योरम में आपको एक चीज हमेशा ध्यान रखनी है, हर बॉडी के लिए एप्लीकेबल है, बस आपको क्या पता होना चाहिए, एक ऐसी एक्सिस जो कहाँ से पास हो रही है, सेंटर ऑफ मास से। इसको हमने कह दिया आई सेंटर ऑफ मास। तो कोई भी दूसरी एक्सिस जो इस एक्सिस के पैरेलल है, अगर आप इसके अबाउट Moment of Inertia निकालते हैं तो Moment of Inertia आपका आता है, इसको मैं आई न्यू लिख दे रहा हूँ, नई एक्सिस जो है, fine, that is M A square plus I centre of mass. Please ध्यान रखिएगा, आई सेंटर ऑफ मास से ही शिफ्टिंग होगी, और ये जो शिफ्टिंग है ये ए डिस्टेंस की है और बॉडी का मास एम है। क्लियर? अब इसको जरा सी समझने की कोशिश करते हैं कि भाई ये अप्लाई कैसे होता है, ठीक है। जैसे सबसे पहले मैं आपसे कहूँ कि हमारे पास रॉड वाला केस था, ठीक है। तो रॉड पे मैंने आपसे कहा कि ये हमें पता होता है, हाँ जी, मास एम लेंथ एल, ये मेरा सेंटर है, ठीक है। तो मुझे पता है आई सेंटर ऑफ मास मेरा कितना है, आई सेंटर ऑफ मास है M L square by twelve, ये क्लियर है। अब मैं इसे शिफ्ट कर देता हूँ भाई, यहाँ एच पे शिफ्ट करता हूँ, ये भी स्टैंडर्ड में ही मैंने बता रखा था आपको। तो शिफ्टिंग कितनी होगी बेटा, एल बाई टू, तो आई, इसको मैं I one कह रहा हूँ, I one कितना आ गया बेटा, M L square by twelve plus M L by two का whole square. Is it clear? तो यहाँ से आप देखेंगे ये आपका आ जाएगा M L square by twelve plus M L square by four, और एलसीएम लेंगे तो ये आपका M L square by three आ रहा है क्या, चेक कर लीजिए, ये M L square by three आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए, अगर मैं आपसे कहूँ कि यहाँ पर आई टू है और ये डिस्टेंस मेरा बी दिया हुआ है, चलिए एल बाई टू ले लेते हैं, क्लियर। तो I two is equal to I one plus M L square by four, क्या मैं ये लिख सकता हूँ?
हाँ जी, करेक्ट और इनकरेक्ट ये आपको बताना है। देखिए पैरेलल शिफ्टिंग की है मैंने I one से आई टू तक, बट जैसे ही आप ये देखेंगे ये गलत हो जाएगा बेटा, दिस इज इनकरेक्ट, क्योंकि मैं शिफ्टिंग कहीं से नहीं कर सकता। मुझे शिफ्टिंग कहाँ से चाहिए? Only from centre of mass. समझ में आया? तो मेरी इक्वेशन क्या बनेगी? I two is equal to I centre of mass plus M L square. ये करेक्ट है, ये वाला इनकरेक्ट है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट है शिफ्टिंग हमेशा सेंटर ऑफ मास से। पैरेलल एक्सिस थ्योरम में बस एक चीज ध्यान रखनी है, क्लियर है? अब जैसे रिंग में और डिस्क में बहुत क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, जरूरी नहीं Moment of Inertia में मिले। ओके, ये हमारे पास एक रिंग रहा, अभी रिंग ले लेते हैं इसे। ठीक है, आपसे मैंने कहा कि मेरी जो एक्सिस है वो ये रही, ये यहां घूम रहा है, मास है एम, रेडियस है आर, रिंग है, इस एक्सिस के अबाउट ऐसे घूम रहा है, ठीक है। तो स्टैंडर्ड एक्सिस अगर आप देखेंगे तो स्टैंडर्ड एक्सिस ये वाली ओ, ये था आपका एम आर स्क्वायर, ठीक है, और आपकी शिफ्टिंग हो चुकी है आर, तो यहाँ पर आपका Moment of Inertia आ जाएगा M R square plus M R square, because A is equal to R है। पैरेलल एक्सिस ये जो शिफ्ट थी ये शिफ्ट होके यहाँ पे आ चुकी है बेटा, समझ में आ रहा है? ओके, अब एक तो ये चीज हो गई। अब इसी को मैं अगर डिस्क कर दूँ बेटा, इसी को अगर मैं डिस्क कर दूँ तो क्या होगा? हाँ जी, बिल्कुल सही बात है आपकी, ये M R square by two हो जाएगा, बिकॉज ये जो सेंटर ऑफ मास जा रही है ना, सेंटर ऑफ मास से जो एक्सेस पास हो रही है, इसके लिए M R square by two है, लेकिन ये यही रहेगा एम आर स्क्वायर, ठीक है। हाँ, इसी तरह से आप हॉलो स्फीयर और सॉलिड स्फीयर को इस पे देख सकते हैं। फाइन, तो ये आपको किसके क्वेश्चन मिलेंगे? पैरेलल एक्सिस थ्योरम के। इवन, अ, आपकी शीट पे भी ये क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं। इसके बाद आता है आपका परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम।
Perpendicular axis theorem. Perpendicular axis theorem की जो मेन बात है वो है it is applicable on 2D और लेमिनर बॉडीज जिन्हें कहते हैं, लेमिनर बॉडीज। फाइन, हाँ, it is applicable on 2D और लेमिनर बॉडीज। तो मान लीजिए मेरे पास एक डिस्क है, ये डिस्क है, ठीक है बेटा। अब जरा सी समझिएगा, ये दो परपेंडिकुलर एक्सिस हैं आई एक्स एंड आई वाई, जो प्लेन ऑफ बॉडी में लाई कर रही हैं, ठीक है। Two perpendicular axis lying on plane of body, ठीक है, जो भी आपकी बॉडी है उसके प्लेन में लाई करनी चाहिए। और एक आपकी हो जाएगी इसके परपेंडिकुलर, इसे हम कह रहे हैं आई जेड, ये ऐसे घूमे, फाइन। तो परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम कहती है I Z is equal to I X plus I Y, बस ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, प्लीज ध्यान रखिएगा। ये सेंटर ऑफ मास हो भी सकता है और नहीं भी। इसका मतलब क्या हुआ देखिएगा बहुत ध्यान से। मान लीजिए मैंने आपको दो एक्सिस ऐसे दी, मैंने कहा ये मेरे पास I one है, ये मेरे पास आई टू। कौन सी एक्सिस? ये रेड कलर से दिखा रहा हूं बेटा। अब जरा ध्यान से समझिए, ये दोनों एक्सिस बॉडी के प्लेन से पास हो रही हैं और इनके बीच का एंगल 90 डिग्री है। क्लियर? तो अगर मैं आपसे कहूं इस पॉइंट पर एक एक्सिस है, कहां पर? इनके इंटरसेक्शन पॉइंट पर। फाइन, ये रेड और ब्लैक आपको दिख रहा है, ये देखिए ये वाला पॉइंट, अब डार्क कर दिया मैंने। फाइन, ये जो पॉइंट आपको दिख रहा है इस पे अगर मेरे पास आई जेड है तो वो हमारी होगी I one plus I two. Clear है? तो ये है आपकी परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम। बस एक ही चीज का आपको ध्यान रखना है, ठीक। अब इसमें जो क्वेश्चन मिलते हैं, ये तो कुछ सीधे-सीधे वाले भी मिल जाते हैं, बट कुछ क्वेश्चन जिनमें से हम कोई मास रिमूव करते हैं, जैसे आपको दिया जाएगा सेंटर ऑफ मास में भी हमने इस तरह के क्वेश्चंस किए थे। हाँ, एक ये रही डिस्क है ये हमारे पास, और इसमें से ये डिस्क मैंने रिमूव कर दी बेटा, फाइन। और रिमेनिंग जो मेरे पास है वो ये पोर्शन है, ओके, और ये इसका सेंटर है, ये बिल्कुल एज से पास हो रही है, ठीक है। इसका मास आपको ध्यान रखिएगा, मास जो है एम जो है वो टोटल दिया हुआ है, ठीक। तो अब समझिएगा, मुझे ये एक्सिस के अबाउट, ये जो सेंटर से पास हो रही है ना एक्सिस, बिल्कुल सेंटर से जो पास हो रही है, ये Moment of Inertia निकालना है। तो इसे मैं आई सी कह दे रहा हूँ। आई सी किसका? रिमेनिंग बॉडी का, is equal to I C, ध्यान रखिएगा सेम पॉइंट से एक्सेस पास होनी चाहिए, total minus I C of removed. हाँ, इसको जरा सी कहानी समझिए कि ये है क्या चीज, ठीक है बेटा। आई सी अगर मैं टोटल की बात करूँगा तो टोटल मास मुझे एम टोटल इज एम दिया हुआ है, तो मैं आपसे कहूँगा भाई ये मेरा हो गया M R square by two. इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होगा किस एक्सिस के अबाउट, इस वाली एक्सिस के अबाउट, ठीक है। अब जरा सी समझना, जो मैं रिमूव करने जा रहा हूँ वो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। ये मैंने रिमूव कर दी है, ओके, ये मैंने रिमूव करके आपको दिखाई है। हाँ, इसमें क्या चीज चेंज हुई बेटा? इसमें बहुत कुछ चेंज हो गया और ये क्वेश्चन बहुत प्यारा बनता है और खूब गलतियाँ करते हैं इसमें। एक तो बेटा मास चेंज हो गया, एक तो मास चेंज हो गया, दूसरा आपका रेडियस चेंज हो गया, ठीक है, और तीसरा आपका सेंटर ऑफ मास चेंज हो चुका है इस सेक्शन के लिए। इस सेक्शन के लिए सेंटर ऑफ मास यहाँ पर है। इसका मतलब जब मैं आईसी की बात करूँ, ये सी डैश लिख देते हैं इसे, आईसी की बात करूँगा तो ये पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगेगी। समझ में आया? तो अब जरा देखें, अगर मैं आपसे कहूँ आईसी रिमूव्ड, हाँ रिमूव्ड वाला पोर्शन जो है वो क्या हो जाएगा, तो ये मेरा हो जाएगा I C dash removed plus M dash R dash square, ये आर डैश कह रहा हूँ, नया रेडियस, ठीक है। ये मैंने लगा दी पैरेलल एक्सिस थ्योरम, कोई डाउट तो नहीं। अच्छा अब देखिए यहाँ से जब मैं आईसी डैश की बात करूँगा तो मेरा मास कितना हो चुका है बेटा, मास मेरा वन फोर्थ हो गया। ये ध्यान रखिएगा, mass is proportional to R square for disc.
ये पहले कई बार हम बात कर चुके हैं, ठीक है। तो मास रेडियस आधा हुआ, मास वन फोर्थ हो गया, radius change R by two, ठीक है। तो अब जरा देखें आई सी डैश क्या आएगा, डिस्क है तो हाफ पहले M by four R by two का होल स्क्वायर। कहीं भी गलती की ना मास में, रेडियस में या शिफ्टिंग में गलती हो जानी है। और वो ऑप्शन मजेदार बात यह, चार में से वो ऑप्शन मिलते जरूर हैं आपको। ओके, प्लस अब मास कितना, नया वाला मास बेटा, जल्दीबाजी मत करना, एम बाई फोर है, ठीक है। और शिफ्टिंग कितनी हुई है, R dash, that is R by two का होल स्क्वायर। ओके, तो ये मेरा आईसी रिमूव्ड आ गया, इसको मैं सब्ट्रैक्ट कर दूँगा M R square by two से, तो मेरा आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से आप रिमूव्ड बॉडी वाले में Moment of Inertia निकाल सकते हैं। क्लियर है? हाँ, ये क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग बनता है, ऑल्दो मुझे नहीं लगता कि वो यहाँ पे पूछा जाएगा, बट अगर वो कहे कि सेंटर ऑफ मास बता दो, आई सेंटर ऑफ मास, तो आपको सेंटर ऑफ मास पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा। और अब समझना क्या है, आपकी इक्वेशन बनेगी I C is equal to I centre of mass plus, अब जो बॉडी बची है ना वो है M minus M by four की इंटू ए स्क्वायर, और ए जो है वो है आपकी सेंटर ऑफ मास और सेंटर के बीच का डिस्टेंस। ये सेंटर ऑफ मास है रिमेनिंग बॉडी का। हाँ चेक कीजिएगा, ये R minus R by six पे आएगा, याद हो किसी को तो। आर बाई सिक्स पे शिफ्टिंग आई थी ना, चेक कर लेना, चेक कर लेना। ओके, तो इस तरह से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, आई सेंटर ऑफ मास भी निकाल सकते हैं। जितने आपके स्टेप्स क्लियर होंगे, जितनी आपको चीजें याद होंगी, उतनी जल्दी आप इन क्वेश्चंस को कर पाएँगे। आ, देखिए कई बार इस तरह के क्वेश्चन मिल जाते हैं जो आपने शायद देखे ना हो। जैसे एक ये है आपका ट्रायंगुलर प्लेट दे दी, ठीक है, ये ट्रायंगुलर प्लेट दे दी है और ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है। इसका मास आपको m गिवन है और इसकी साइड्स जो हैं वो आपको a by a by a दी हुई है, ऐसे करके दी हुई है, ठीक है ना। इक्विलेटरल तो सब बराबर होनी है। अच्छा, अब बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज है कि आपको पता है कि भाई इसका आप वो जो सेंटर निकाला करते थे ना, वो सब एक ही होता है, सेंट्रॉइड, हाँ, जितने भी पॉइंट्स आते हैं वो सब एक ही आ जाते हैं। चलिए, तो ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। इस पे बहुत क्वेश्चन मिलते हैं और जरूरी नहीं कि केवल, अ, Moment of Inertia में, कहीं पे भी मिल सकते हैं आपको, ठीक है। तो ये आपको वैसे भी याद होना चाहिए कि इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पर है। ओके, तो जब आप इसकी बात करते हैं, ये रहा आपका सेंटर ऑफ मास, यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है, ये सेंटर ऑफ मास है। तो बेटा ये जो सेंटर ऑफ मास है, अगर इसकी हाइट h है तो ये सेंटर ऑफ मास बेस से h बाई थ्री और टॉप से टू एच बाई थ्री पे होगा। ये सबको क्लियर है, इसमें किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। अच्छा, इसको याद रखना, h जो है आपकी वो आ जाती है a साइन सिक्सटी डिग्री। थोड़ा सा स्पीड में काम हो जाता है। हाइट जो आपकी है वो a साइन सिक्सटी, ये समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? ये सिक्सटी डिग्री हो गया, तो a साइन सिक्सटी डिग्री, और अगर टॉप से निकालना है तो टू थर्ड और बॉटम से निकालना है तो वन थर्ड, ठीक है। ये समझ में आया, सेंटर ऑफ मास आपको पता है। अब अगर मैंने आपसे कहा कि भाई इसका Moment of Inertia बता दो, what is the Moment of Inertia, तो एकदम से दिमाग जो है वो हिलने लग जाता है, ये क्या हो गया, इसका कैसे निकालेंगे, कहाँ इंटीग्रेट करेंगे, ठीक। अब देखो यार, हमें पता है कि अगर हम एक ऐसा सिस्टम बना लें जिसका सेंटर ऑफ मास यहां कहीं पे हो, ठीक है, तो अभी मैं आपको ओके ऐसे करके दिखाता हूं, बन गया नहीं बना, इक्विलेटरल बनाना है भाई मुझे, पहले बना लें, ओके ये बन गया, ठीक है। चलिए इस पॉइंट पर, हाँ, अब अगर आप देखोगे मैंने क्या किया, तीन मास लेने, तीन मास ले रहा हूं, ठीक है, एक यहां पे रख रहा हूं, एक यहां पे रख रहा हूं और एक यहां पे रख रहा हूं। बहुत ध्यान से समझना इसको। हाँ, सेंटर ऑफ मास यहीं आएगा। इसको मैंने m बाई थ्री कर दिया, इसको मैंने m बाई थ्री कर दिया, इसको मैंने m बाई थ्री कर दिया। जरा देखना, ये दोनों सिस्टम मेरे इक्विवेलेंट हो गए कि नहीं हो गए?
मेरी जो ये बॉडी है, अ, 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 हाँ जी, मेरी जो प्लेनर बॉडी दी हुई है उसका टोटल मास m था। ओके, अगर मैंने कैपिटल M लिया तो मैं इसको भी कैपिटल M बाई थ्री ले लेता हूँ। हाँ, capital M by three, capital M by three और एक और रख दे रहा हूँ कैपिटल M बाई थ्री। ये समझ में आया बेटा? मैंने क्या किया, तीन मास लिए और तीनों को ट्रायंगल के जो साइड्स हैं उनके सेंटर पे प्लेस कर दिया। This system and this system are equal, ठीक है। और मजेदार बात यह है कि इनका जो Moment of Inertia आता है वो भी सेम आता है। और इसको याद रख लेना, ये Moment of Inertia आपका आएगा M A square by twelve. हाँ, किसका? Equilateral triangular, okay, triangular lamina of mass M and side A. इसका Moment of Inertia किसके about? About centre of mass या सेंटर ऑफ ग्रेविटी, आप जी भी कह सकते हैं उसे। तो आई जी या I centre of mass is M A square by twelve, ये याद होना चाहिए, ठीक है। तो ये बेटा बेसिक पॉइंट्स हमारे हो गए Moment of Inertia के। तो अब आते हैं 2020 JEE Mains के जो क्वेश्चंस आए हुए हैं Moment of Inertia के। ये क्वेश्चन आपको दिया है, a massless equilateral triangle EFG of side A as shown in figure has three particles of mass m situated at its vertices. The moment of inertia of the system about the axis EX. Okay, ये वाली एक्सिस जो आपको दिखाई है इसके अबाउट आपको Moment of Inertia निकालना है। तीन पार्टिकल हैं, एक E पे रखा हुआ है, एक F पे रखा हुआ है और एक G पे रखा हुआ है, ठीक है। और ये आपको दिया हुआ है n by twenty M A square, तो n की वैल्यू आपको बतानी है। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। तो अगर आप बात करें, मैं यहाँ पे पार्टिकल के नंबर लिख दूं, वन, टू एंड थ्री पार्टिकल्स आपके पास हैं, और सिंपली मैं लिख सकता हूं I is equal to I one plus I two plus I three. आप चाहें तो system of particle M one R one square plus M two R two square plus M three R three square भी कर सकते हैं। एक बार कोशिश कीजिए, जल्दी से देखिए आंसर क्या आता है, फिर इसको डिस्कस करते हैं।
देखिएगा, अब अगर मैं यहाँ पे कहूँ तो फर्स्ट पार्टिकल, फर्स्ट पार्टिकल की अगर हम बात करें तो ये m इंटू जीरो हो जाएगा। सेकंड पार्टिकल की बात करें तो m, ये वाला डिस्टेंस बेटा, ये डिस्टेंस है ना, तो ये एंगल अगर आप देखेंगे 60 डिग्री है तो ये आपका हो जाएगा a cos 60 होल स्क्वायर, और प्लस थर्ड पार्टिकल जो है आपका वो आपका हो जाएगा एम ए स्क्वायर। फाइन, तो यहाँ पे आप सॉल्व करेंगे तो ये M A square cos 60, cos 60 की जब आप बात करेंगे तो ये हाफ आ जाएगा और हाफ का स्क्वायर करेंगे तो by four plus M A square, इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये आपका आ गया five by four M A square, ठीक है। और ये आपको दिया हुआ है N by twenty M A square, clear है। यहाँ से देखिए M A square, M A square cancel हो गया और आपके जो एन की वैल्यू है वो आ गई 25। हाँ, पूरा एंड तक कहीं पे भी जल्दीबाजी नहीं करनी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपने 25 लिखा then you will get full five, uh, 4 marks, otherwise कुछ ना मिलेगा, ठीक है। तो ये आपका आसान सा क्वेश्चन था, बस थोड़ा सा उसको लैंग्वेज से ये बाद में थोड़ी सी एक्सरसाइज करा दी उसने, बट अदरवाइज बड़ा सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Consider two uniform discs of the same thickness and different radii R1 is equal to R and R2 is equal to alpha R, made of the same material. If the ratio of their moments of inertia I1 and I2 respectively about their axis is I1 and I2, I1 is to I2 is equal to 1 is to 60, then the value of alpha is okay. तो भाई है क्या कि आपको ऐसे करके दो डिस्क दी हुई है अलग-अलग साइज की और ये इनकी एक्सिस दी हुई है। इसको कहा I1, इसको कहा I2, इसका रेडियस R है, इसका रेडियस अल्फा R है और I1 by I2 आपको गिवन है 1 बाई सिक्सटीन। तो what is the value of alpha ये आपको बताना है। बड़े आराम से कीजिए, खूब कंफ्यूज हुए थे लोग, हाँ कई तो फैकल्टी भी कंफ्यूज हो गई थी। चलिए देखते हैं, बिल्कुल पहले आप कीजिए इसको फिर डिस्कस कर रहे हैं। बेटा जब आप बात करते हैं Moment of Inertia की तो Moment of Inertia होता है M R square by two, और यही उन्होंने फंसाने की कोशिश की, ठीक है। इन दोनों का मास बराबर कैसे हो सकता है? तो आप ये नहीं कह सकते कि I is proportional to R square, that is wrong here, because M is also proportional to R square, ठीक है। तो आप क्या लिखेंगे, I is equal to pi R square thickness into density into R square by 2, ये आपका आएगा बेटा। और यहाँ से आप कहेंगे I is proportional to R square because बाकी सब कुछ कांस्टेंट है, pi constant to constant, thickness constant दी हुई है, सेम मटेरियल दिया हुआ है, है ना, सेम मटेरियल दिया हुआ है, यानी डेंसिटी सेम है, मास सेम नहीं है। ओहो एक मिनट एक minute, R to the power 4 है, 4 है, आर टू द पावर 4 है बेटा यहाँ पे, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, I one by I two is equal to R to the power 4 by alpha to the power 4 R to the power 4, that is one by sixteen. और अल्फा की वैल्यू क्या आ गई, चेक कर लो यार, 2 ही आई है ना, तो आंसर रहा ये 4 नहीं था, जल्दीबाजी में 4 कर देते हैं ना सीधे, I R square के, आर के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है। हाँ, अगर मास सेम दिया होता दोनों डिस्क का तो आपका आंसर बिल्कुल ठीक था, लेकिन यहाँ उन्होंने कहा है सेम मटेरियल। तो ये बता दूँ आपको कि ये क्वेश्चन कहाँ कहाँ मिलेगा आपको, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन आपको मिलेगा स्फीयर के केस में, हाँ, जहाँ पर हीट वाले क्वेश्चन थे ना उसमें भी हमने इस तरह के क्वेश्चन किए थे अगर आपको याद हो तो, क्योंकि वहाँ भी मास का रोल था और मास आर के। इसी तरह से अगर आपको याद हो ग्रेविटेशन में किया था, याद आया, हीट ग्रेविटेशन, जहाँ पर भी मास का यूज होता है और स्फेरिकल बॉडीज होती हैं वहाँ पर इस तरह के क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं। स्फेरिकल तो मिल ही सकते हैं ना, मतलब डिस्क में भी ऐसा मिल रहा, यहाँ पे डिस्क का क्वेश्चन आया, लेकिन स्फेरिकल बॉडीज और मास का रिलेशन यहाँ पे वहाँ ध्यान रखना कि मास आर के साथ प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है। ये जब भी आपको ये वाली बॉडी दिखाई देगी ना तो mass is proportional to R to the power N, इस एन का ध्यान रखना। हाँ भाई, ये बॉडी पे डिपेंड करेगा, ठीक है। रिंग है तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, डिस्क है तो हाँ आर स्क्वायर के, हॉलो स्फेयर है तो आर स्क्वायर के, और सॉलिड स्फेयर है तो एन की वैल्यू 3 आ जाएगी। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना बेटा, जल्दीबाजी मत करना नहीं तो परेशान हो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में radius of gyration of a uniform rod of length L about an axis passing through a point L by 4 away from the center of the rod and perpendicular to it is. हाँ जी, अब देखिए आपको एक रॉड दी गई है, मास एम लेंथ एल, ठीक है, और सेंटर ऑफ रॉड से एल बाय फोर डिस्टेंस पर एक एक्सिस है। आपको रेडियस ऑफ गायरेशन बताना है। बहुत आसान क्वेश्चन है, एक बार कोशिश कीजिए फिर डिस्कस करते हैं। अब अगर हम इसकी बात करेंगे तो बेटा हमें पता है ये हमारा आई सेंटर ऑफ मास है, ठीक है, और आई सेंटर ऑफ मास हमारा हो जाता है M L square by twelve. Is it clear? तो यहाँ पर जब मैं इसको मैं I डैश कह ले रहा हूं, I डैश जब मैं निकालूँगा तो ये मेरा हो जाएगा M L square by twelve plus, हाँ वेरी गुड निशांत, बिल्कुल सही आंसर आया आपका, ये आपका आ जाएगा M L square by sixteen, ठीक है ना, समझ में आ रहा है? ओके, और इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये मेरा आ गया seven M L square by forty eight, और इसको हम रख देंगे एम के स्क्वायर के बराबर, ठीक है। हाँ कैपिटल एम है तो कैपिटल एम कर दीजिए, एम लिखने में कई बार गड़बड़ हो जाती है। तो यहाँ से एम और एम कैंसिल हो गया और बिल्कुल आपके के की वैल्यू आ गई under root seven by forty eight into L. कोई है ऐसा ऑप्शन? बिल्कुल सही बात आपने कहा, बी ऑप्शन है, बिल्कुल बी ऑप्शन यही है आपका इसका आंसर। फाइन, चलिए एक और आसान सा क्वेश्चन देखते हैं। Three solid spheres, each of mass m and diameter d, are stuck together such that the lines connecting the centers form an equilateral triangle of side of length d. The ratio I naught by A naught of inertia I naught of the system about an axis passing through the centroid and about center of any of the sphere IA and perpendicular to the plane of the triangle is okay. तो बेटा आपको देखिए दो पॉइंट दिए हुए, एक तो ये यहाँ सेंटर सेंट्रॉइड दिया हुआ है, ठीक है ना, हाँ इक्विलेटरल ट्रायंगल अभी अभी हमारी बात हुई थी, तो एक तो ये हमें दिया हुआ है, तो आपको कैलकुलेट करना है आई ओ और दूसरा आपको कैलकुलेट करना है आई ए।
और प्लीज ध्यान रखिएगा जब भी इस तरह की ये डायग्राम बने हो ना तो ये जरूर देख लीजिएगा कि भाई ये है क्या, बिकॉज मैंने आपको कई बार कहा है ये रिंग भी हो सकते हैं, ये डिस्क हो सकती हैं, ये हॉलो स्फीयर, ये सॉलिड स्फीयर, ये हॉलो सिलेंडर और ये सॉलिड सिलेंडर। सिक्स आइटम्स में से ये कुछ भी हो सकते हैं और ये आइटम आपका आइटम बना सकते हैं, ठीक है। तो भाई आपका आइटम ना बने इसके लिए बेटर ये है कि आप इसको ध्यान से पढ़ लें कि भाई ये मेरे पास सॉलिड स्फीयर है तो सॉलिड स्फीयर वाला moment of inertia use कीजिए, ट्राई कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं। अब बेटा अगर हम बात करेंगे तो एक स्फीयर का जो वैसे आएगा अपने सेंटर ऑफ मास के अबाउट, वो आपका आ जाएगा two by five M R square, fine. हाँ, और आर यहाँ पे आपको गिवन है D by two, diameter D दिया हुआ है, देखिए ये डिस्टेंस आपको डी दिया हुआ है ए सी, फाइन। तो यही डायमीटर है, टू आर हो गया ये, ओके वेरी गुड। अब अगर आप देख रहे हैं तो मैं ओ से बात कर रहा हूं, ये डिस्टेंस हमें पता है बेटा, ये डिस्टेंस है हमारी टू थर्ड ऑफ डी कह दूं, ओ, ओ, ओ sorry, two third of D cos sixty, cos sixty sine sixty, two third of D sine sixty, check कर लो। हाँ भाई ये देखो ना, ये सिक्सटी डिग्री रहा, ये वाली लेंथ जो आई है डी साइन सिक्सटी आ गई, तो two third of D sine sixty हो गई, ओके। अब इसको अगर मैं ए कहूं, यही तो शिफ्टिंग हुई है ना, ओ से ओ से अगर आप बात करेंगे सेंटर ऑफ मास से इतनी शिफ्टिंग हुई है, तो ए मेरा ये आ गया, इसको मैं यहाँ पे लिख ले रहा हूं two by three D root three by two, तो ये मेरी आ गई D by root three A आ गई मेरी, फाइन। तो जब मैं आई ओ कैलकुलेट करूंगा तो मैं कहूंगा थ्री मेरे पास स्फेयर है और ये मेरा आ जाएगा two by five M D by two का whole square, okay, plus shifting parallel axis theorem की वजह से वो मेरी आ जाएगी M D by root three का होल स्क्वायर। जस्ट चेक कीजिए क्या ये आ रहा है आपका। तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये मेरा बनेगा two by five M twenty आ गया यहाँ पे, एम डी स्क्वायर, अच्छा एम डी स्क्वायर मैं कॉमन ले लूं और ये मेरा आ गया वन बाय थ्री, तो वन बाय थ्री अगर करेंगे तो ये ट्वेंटी थ्री बाय थर्टी कुछ ऐसा आ रहा है क्या?
और ये मेरा आ गया टेन, तो twenty three by ten M D square. एक बार ये देखिए, ये मेरे पास आई ओ मिल रहा मुझे, और इसके बाद मुझे कैलकुलेट करना है आई ए। फाइन, तो आई ए भी देख लेते हैं आपका कैसे कैलकुलेट होके आएगा। आई ए की जब मैं बात करूँगा तो बेटा एक तो मेरा स्फेयर वहीं से पास हो रहा है तो उसका तो आ जाएगा two by five M R square, और बाकी दोनों स्फेयर जो हैं वो आइडेंटिकल हैं, तो इसको मैं लिख सकता हूं two by two by five M R square plus, अब शिफ्टिंग देख लीजिए कितनी हुई, डी, तो ये मेरा आ गया एम डी स्क्वायर। फाइन, तो यहां से अगर आप देखेंगे तो टू बाय फाइव एम, अच्छा इसको मैं ऐसे लिख दूं, three into two by five M D square by four, ये और ये मैंने ऐड कर दिया, plus two M D square, ऐसा बन रहा है बेटा, ठीक है। तो ये मेरा आ गया twenty three by ten M D square. हाँ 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 हाँ, गड़बड़ हो रही है, दोनों ट्वेंटी थ्री कैसे आ रहे हैं? अच्छा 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 अच्छा, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मेरी यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो गई है। दस दस तीस, अरे यार ये थर्टीन है बेटा, सॉरी ये थर्टीन है और ये twenty three M D square आ रहा है। Is it clear? हाँ, अब अगर आप देखें आपको कैलकुलेट करना है I naught by I A, तो ये आपका आ जाएगा thirteen by twenty three. Clear है? थर्टी, एक बार चेक कर लीजिए, अपने एंड पे चेक कर लीजिए। थर्टीन बाई ट्वेंटी थ्री कहीं आंसर है? ये वाला आ रहा है थर्टीन बाई ट्वेंटी थ्री। हाँ बिल्कुल सही, किसी ने मुझे मैसेज भेजा है, ये थर्टीन पहले वाले का थर्टीन आ रहा है, बिल्कुल ठीक है बेटा, चेक कीजिए। एक का thirteen by ten M D square आ रहा है, दूसरा twenty three by ten M D square आ रहा है।
एक क्वेश्चन और देखते हैं। अब बेटा ये आपको दिया हुआ है, For a uniform rectangular sheet shown in figure, the ratio of moment of inertia about the axis perpendicular to the sheet, okay, and passing through O and O dashes, okay. एक बेटा आपके पास एक्सिस ये है, अभी देखिए थोड़ी देर पहले हम इस तरह की बात कर ही रहे थे, और एक हमारे पास ये है, ठीक है। तो दो एक्सिस हैं, एक बार यहाँ घूम रहा है, एक बार यहाँ घूम रहा है, ठीक। तो यूनिफॉर्म रेक्टेंगुलर शीट दी गई है। अभी मैं इसे जनरलाइज कर देता हूँ, मैं इसे ए ले लेता हूँ और इसे बी ले लेता हूँ, ठीक है। आप में से कोई मुझे बताएगा व्हाट इज आई ओ? हाँ, आई ओ देखिए मैं यहाँ पे बना दे रहा हूँ, ये ए है, ये बी है, ये एम है, ओके। ये हमने दो एक्सेस ले ली, एक को मैं कह रहा हूँ आई एक्स और एक को मैं कह रहा हूँ आई वाई, ठीक है। और simply I O is equal to I X plus I Y, ठीक है। हाँ, अगर आप इसको ए बी लेके करेंगे तो ये बड़े आराम से सॉल्व हो जा रहा है, ऐसा मुझे लग रहा है। सिक्सटी एट्टी की जरूरत पड़ेगी नहीं। यहाँ पे देखिए आई एक्स कितना आ रहा है, आई एक्स ये वाला बेटा, ये वाली रॉड लेंगे आई एक्स के लिए, ये वाली लेंथ लेंगे, ठीक है। तो इसको मैं लिख सकता हूँ M B square by twelve, और आई वाई क्या आएगा, M A square by twelve. Is it clear? कितनों को ये बात समझ में आई? आप वैल्यू रख के कर सकते हैं, बट वैल्यू रखने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, मुझे ऐसा लग रहा है। यहाँ पे आई ओ डैश की अगर हम बात करेंगे, आई ओ डैश, ठीक है, तो अब देखो एक एक्सिस आपकी ये रही और एक एक्सिस आपकी ये रही, ये एज से चली गई। अब अगर आप देखेंगे तो एक रॉड आपकी ये है और एक रॉड आपकी ये है, यानी आपके पास आई ओ डैश आ गया M A square by three plus M B square by three, ठीक है। और आपसे पूछा गया I O by I O dash, तो ये आपका आ गया M B square plus M A square, one by one by twelve यहाँ कॉमन ले लिया, one by one by three यहाँ कॉमन ले लिया, यहाँ पे आपका आ गया M B square plus M A square, ठीक है, बिल्कुल। और ये दोनों आपके कैंसिल हो गए, ये आपका वन बाय फोर अगर कोई ऑप्शन आपको दिख रहा है तो ये आपका आंसर है। बिल्कुल सही बेटा, आपका भी आ गया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
एक और क्वेश्चन देख रहे हैं। Four point masses each of mass m are fixed at the corners of a square of side L. Okay, तो चार मास हमारे यहाँ पे रखे गए बेटा, एक ये रहा, एक ये है। ओके, आप चाहें तो इसको वन टू थ्री फोर ऐसे नंबरिंग कर लें। The square is rotating with angular frequency omega about an axis passing through one of the corners of the axis, okay, and parallel to its diagonal. Okay, ये ऐसे घूम रही है और ये इसके पैरेलल है। पैरेलल का मतलब ये एंगल आपको 45 डिग्री दे दिया गया, ठीक है। The angular momentum of the square about this axis. Okay, angular momentum आपको पता है बेसिकली आई ओमेगा होता है, तो सिर्फ आपको आई निकालना है और आई अबाउट दैट एक्सिस, ये वाली जो एक्सिस है, ठीक है, इसे हम आई एक्सिस कह रहे हैं, ये आपको निकालना है। और ये आपके पास क्या है, सिस्टम ऑफ पार्टिकल है, तो आपको बस आई एक्सिस निकालना है। आई एक्सिस आपका क्या हो जाएगा, I one plus I two plus I three plus I four. एक बार इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, बहुत आसान क्वेश्चन है, फिर डिस्कस करते हैं। यस, ओके, चलिए देखें। अगर फर्स्ट पार्टिकल को आप देखेंगे तो फर्स्ट पार्टिकल तो वहीं पर है, तो ये जीरो हो जाएगा। सेकंड और थर्ड पार्टिकल का एग्जैक्टली सेम आना चाहिए, और ये वाला डिस्टेंस जो है ना, हाँ ये डिस्टेंस आप बता सकते हैं कितना है? बिल्कुल सही बात है, अगर आपकी लेंथ ये ए है तो ये a root two by two आ रहा है, तो इसको मैं सिंपली लिख सकता हूँ m a root two by two का whole square multiplied by two कर दूँ। आई टू और I three दोनों सेम है, और आई फोर की अगर आप बात करेंगे तो m a root two whole square ये आपका आ जाएगा, a root two whole square, fine. तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो twice into m a square by two plus m a square into two, और ये टू से टू आपका कैंसिल हो गया, ये आपका आ गया थ्री एम ए स्क्वायर, ये आपका आई आ गया बेटा, ठीक है। और ए की जगह आपको लेंथ जो है वो एल दी हुई है, मैंने ए ले ली थी यहाँ पे, आपको साइड लेंथ एल दी हुई है, तो आपका आई एक्सिस जो आया वो आ गया three M L square multiplied by omega. ऐसा जो भी आंसर है वही आपका आंसर होगा, और बिल्कुल ये सी रहा आपका आंसर। क्लियर?
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the linear mass density of a thin rod AB of length L varies from A to B as lambda x is equal to lambda naught 1 plus x by L, where x is the distance from A. If m is the mass of the rod, then its moment of inertia about an axis passing through A and perpendicular to the rod is okay. तो ये एक रॉड हमें गिवन है, चलिए रॉड बना लेते हैं। ये हमारे पास रॉड है, x is equal to zero पे स्टार्ट हो रही है, x is equal to L तक जा रही है। लेमडा हमें गिवन है lambda naught one plus x by L, okay, ये हमें लेमडा गिवन है और moment of inertia calculate करना है about an axis, okay, passing through A, okay, perpendicular to it, ये रही आपकी एक्सिस बेटा, फाइन। तो यहां आपको रोटेट करना है, ठीक है, बिल्कुल। अब आप देख रहे हैं, अब ये आपका सीधे सीधे M L square by three नहीं आएगा क्योंकि यहां पर लेमडा जो है वो वेरिएबल है, कांस्टेंट नहीं है। अगर ये कांस्टेंट होता तो आ जाता, ठीक। तो अब आपको इसको इंटीग्रेशन से सॉल्व करना होगा। आप एज्यूम करेंगे x distance पर एक छोटा सा पार्टिकल जिसकी लेंथ आप मानेंगे dx, और यहां से आप dm निकालेंगे, dm आपका आ जाएगा लेमडा dx, इसको इंटीग्रेट करेंगे, integration dm that is your m and that is integration lambda dx limit 0 से l, और जब आप इसको करेंगे इंटीग्रेशन r square dm तो ये आपका आ जाएगा moment of inertia. कोशिश कीजिए, फिर आगे डिस्कस करते हैं। हाँ, एक बार पहले खुद कोशिश कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं। ओके, तो अगर हम इसको बेटा सॉल्व करेंगे, ये कोई आंसर मेरे पास आया है, तो इसको अगर हम देखें बेटा तो बहुत सिंपल सा हमारे पास है, integration r square lambda naught one plus x by L, ठीक है, आर स्क्वायर, सॉरी आर की जगह मैं यहाँ पे जो है एक्स रख दे रहा हूं, ठीक है ना, x square lambda naught one plus x by L d x ऐसे आ जाए।
इंटीग्रेशन, ठीक है, और इसको लिमिट लेंगे जीरो से लेके एल तक, बिकॉज एक्स हमारा जीरो से लेके एल तक वेरी कर रहा है। क्लियर बेटा? तो यहाँ से आप देखेंगे ये आपका सिंपली लैम्डा नॉट तो हम बाहर ले लेते हैं, ये हमारा आ जाएगा x cube by three plus x to the power four by four L, ऐसा आया, लिमिट जीरो से एल, ये मेरा Moment of Inertia आ गया। अब यहाँ पे जब आप वैल्यू रखेंगे तो ये आपका आ जाएगा सेवन बाई ट्वेल्व, चार तीन सात, seven by twelve lambda naught L cube आ रहा है, एल क्यूब आ रहा है, ठीक है। हाँ, अब अगर आप देखें तो पहला वाला आंसर फाइव बाई ट्वेल्व दिया हुआ है, लेकिन यहाँ हमारे पास लैम्डा नॉट है बेटा, और हमारे आंसर जो दिए हुए हैं एम के टर्म्स में दिए हुए हैं, इसलिए हमें इसे इंटीग्रेट करना पड़ेगा और ये वाली चीज से हमें एम की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये हमारे पास आ जाएगा integration lambda naught one plus x by L d x, integration zero to L. Clear? हाँ, यहाँ से अगर आप इसे इंटीग्रेट करेंगे तो लैम्डा नॉट तो आपका बाहर आ जाएगा, x plus x square by two L आ रहा है, ठीक है। लिमिट जीरो से एल, ये मेरा मास एम आ गया बेटा, और इसमें जब मैं एल की वैल्यू डालूँगा तो ये मेरी आ जाएगी थ्री बाई टू एल आ रही है क्या, m is equal to three by two, यहाँ पे एल आएगा ना। ओके, आप कह रहे हैं बी आंसर आ रहा है, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, बी आ रहा है आपका। यहाँ पे थ्री बाई टू एल यहाँ पे रखना पड़ेगा ना आपको, तो लैम, ओ, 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 एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, लैम्डा नॉट भी तो है, हाँ लैम्डा नॉट भी बेटा, लैम्डा नॉट भी, लैम्डा नॉट की वैल्यू यहाँ से निकाल के रख दो तो seven by twelve into lambda naught की वैल्यू रखोगे two M by three, clear? हाँ, एल क्यूब बाई एल इस तरह से आएगा। ये आपका टू से गया सिक्स, तो seven by eighteen M L square, और ये रहा आपका seven by eighteen M L square आपका आंसर, ठीक है। तो बिल्कुल थोड़ा सा, अ, टाइम लगाने वाला था, लेकिन टफ नहीं कहा जाएगा, टाइम के हिसाब से थोड़ा सा टाइम जरूर लगेगा, ये तो बात है। Clear? Mass per unit area of a circular disc of radius A depends on the distance r from its center as sigma r is equal to A plus br. The moment of inertia of the disc about the axis perpendicular to the plane and passing through its center. Okay. तो ये अभी थोड़ी थोड़ी देर पहले हमने बात की थी, एक हमें डिस्क दी हुई है और ये हमारी एक्सेस रही और यहाँ पर हमारे पास सिग्मा आर जो है वो हमें गिवन है A plus B R. Okay, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, आप एक छोटा सा रिंग एज्यूम करेंगे, ठीक है, जिसका रेडियस आर है। हाँ, तो इस रेडियस का जो रिंग है आर रेडियस का, इसका अगर मैं मास लूँ डी एम, ये कितना हो जाएगा बेटा? अभी मैंने आपको बताया था two pi R sigma D R, ये था two pi R D R into sigma, ये हमारा डी एम था, ठीक है, where sigma is mass per unit area. तो डी ए आपने ले लिया two pi R D R, कोई डाउट तो नहीं। अच्छा, इसके हिसाब से अगर आप देखेंगे तो आर स्क्वायर डी एम ये आपका आई आ जाएगा, लिमिट जीरो से आर तक, फाइन। तो जब आप इसको देखें तो two pi R sigma D R into R square, इसको इंटीग्रेट कर दें जीरो से लेके आर, ठीक है। अब बेटा सिग्मा यहाँ कांस्टेंट नहीं है तो सिग्मा की वैल्यू भी डालनी पड़ेगी, उसको भी डाल देते हैं। तो देखिए जरा ये क्या आ जाएगा, ये टू पाई तो बेटा मेरा बाहर आ गया, integration R cube A plus B R D R, limit zero से कैपिटल आर, या इसको मैं और क्या लिख सकता हूं, टू पाई तो मैंने कॉमन ले लिया, integration A R cube plus B R to the power four D R और लिमिट जीरो से आर। जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा two pi A R to the power four by four plus B R to the power five by five, ठीक है जी, और लिमिट जीरो से आर। क्लियर? ओके, ए दिया हुआ, अच्छा रेडियस इन्होंने ए दिया हुआ है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो आप ए ले लीजिए, ए ले लीजिए, R is equal to A कर लीजिए, कोई बात नहीं, R is equal to A कर लीजिए, ठीक है। आर की वैल्यू आपने ए रख दी है यहाँ पे, तो कौन सा आंसर आ रहा है? बिल्कुल सही बात है आपकी, ये आपका आ जाएगा two pi A to the power four, बाहर ले लेते हैं, A by four plus B A by five, ये हमारा Moment of Inertia आ गया। लग खतरनाक रहा था, बड़ा आसान सा क्वेश्चन और ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो गया, ठीक है जी।
ABC is a plane lamina of the shape of an equilateral triangle. DE are midpoints of ABAC and G is the centroid of the lamina. Moment of inertia of the lamina about an axis passing through G and perpendicular to the plane ABC is I naught. Okay. If part ADE is removed, क्या बात है, ADE कौन सा पार्ट है? ये वाला पार्ट बेटा, इसको आपको रिमूव करना है, ठीक है। The moment of inertia of the remaining part about the same axis is N I naught by 16, where n is an integer, then value of n is okay. तो ये रिमूवल वाली चीज जो हमने आपको बताई थी वो चीज यहाँ पे आ गई, ठीक है। अब बेटा I G of total minus I G, G के अबाउट ही निकालना ना, देखिए अबाउट द सेम एक्सेस का है, तो जी से जो एक्सेस पास हो रही है तो आई जी रिमूव्ड, बस ये आपको कैलकुलेट करना है बेटा, तो ये आपका आई रिमेनिंग आ जाएगा, और किस एक्सेस के अबाउट? जी एक्सेस के अबाउट, फाइन। अब अगर आप देखें तो आई जी टोटल जो आपका होता है, ये मैंने आपको बताया था, आई जी टोटल जो है वो आपका हो जाता है कितना, M L square by twelve. मैं यहाँ पे लिख देता हूँ M L square by twelve, ये आपको आई नॉट गिवन है बेटा, फाइन। माइनस, अब ये जो रिमेनिंग वाला खेल क्या है कि इसी को बस आपको ढूंढना है, और कितनी जल्दी आप ढूंढ पाते हैं ये आपका, तो इसका सेंटर ऑफ मास यहां पे आएगा, ठीक है। अब आप याद कीजिए क्या-क्या मैंने आपसे कहा था, क्या-क्या चेंज होगा। एक तो एम चेंज हो रहा है, ठीक है, दूसरा इसकी लेंथ चेंज हो रही, तो ए चेंज हो रहा है, और इसका सेंटर ऑफ मास चेंज हो रहा है। ये समझ में आया, ठीक है। तो यहां पर मैं लिख देता हूं M dash L dash square by twelve plus M dash A square. ये ए समझिएगा, ए क्या है, ए ये वाला डिस्टेंस है। हाँ, अब ये कितनी जल्दी वहां पे एग्जाम टाइम पे ऐसी चीज मिली और आप उसे कितनी जल्दी कैलकुलेट करते हैं, यही सारा खेल था। ये टाइम टेकिंग क्वेश्चंस में था, लेकिन अगर आपको चीजें पता है तो आप बड़ी स्पीड में इसे कर सकते थे, ठीक है। अब एम की जगह क्या आ गया बेटा, एम मेरा हो गया नया जो एम है, मास चेंज होके, जल्दी बता दो कितना हो जाएगा, हाँ ये मिड पॉइंट है ना, तो ये क्लास टेंथ की थ्योरम थी, हाइट भी हाफ हो जाएगी, तो ये आपका एम बाय फोर हो जाएगा, पहली चीज, ठीक है। लेंथ आपकी हो गई है ए बाई टू, नई लेंथ ये आ गई है एल डैश, ठीक है। हाँ, एल चेंज कर लो, एल चेंज कर लो, और फिर आपका सेंटर ऑफ मास जो चेंज हुआ, आप इसको कैसे निकालेंगे, देखिए बहुत आसान सा है। ये गैप आपको पता है, टॉप से गैप पता है कितना था, two third of D sine sixty था, चेक कर लो भाई, two third of D sine sixty था ये, और ये कितना हो जाएगा, मतलब सॉरी ये ए, ए हो जाएगा ना, ए कर लो इसे, और ये हो जाएगा two third of A by two sine sixty, ठीक है। तो जो मेरी एल ले लो यार, एल ले लो, कोई बात नहीं, एल ले लो। ए मेरा क्या आएगा, शिफ्टिंग जो हुई है, शिफ्टिंग, इसको मैं लिख रहा हूँ जी डैश जी। हाँ, ये जो शिफ्टिंग हुई है ये कितना आ गया, ओके, तो देख लेते हैं, two third of L sine sixty common ले लो, वन माइनस हाफ आ गया, ठीक है, ओके। तो ये मेरा आ गया L sine sixty is root three by two into three, कुछ ऐसा आ रहा है क्या? हाँ बिल्कुल, किसी ने भेजा था मुझे, A by two root three बिल्कुल सही आंसर है बेटा आपका, ठीक है ना। हाँ मतलब ये लेंथ, तो ये L by two root three, ये मेरी शिफ्टिंग हो चुकी है। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इन वैल्यूज को जब हम पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, जरा देख लेते हैं बेटा। यहाँ पे मेरे पास आ रहा है M L square by twelve minus M dash मेरा मैंने आपको बताया एम बाई फोर हो चुका है, यहाँ पे वन बाई ट्वेल्व आ रहा है। एल डैश जो है मेरा वो एल स्क्वायर बाय फोर आ जाएगा, ठीक है जी, और minus sorry plus M by four, और डी ए जो मेरा आया है वो आया है L square by four into three, ऐसा कुछ आएगा, चेक करो जरा, ठीक। अब यहाँ देख रहे हो आप M L square by twelve अगर मैं कॉमन ले लूँ तो ये मेरा बनेगा one minus one by sixteen plus one by four, कुछ ऐसा बन रहा है। और अगर मैं इसको फर्दर सॉल्व करूँ तो ये मेरा बनेगा एम, ओहो हो, ये बनेगा M L square by twelve one minus, uh, फाइव बाय सिक्सटीन आ रहा है। हम्म, ओके, तो ये मेरा आ गया eleven by sixteen into M L square by twelve, और M L square by twelve मुझे दिया हुआ है आई नॉट, तो इसको मैं लिख सकता हूँ eleven by sixteen I naught. Fine. अब जरा क्वेश्चन में देख लें भाई क्या कहानी है। हमें दिया हुआ था N I naught by sixteen और ये हमारा आ चुका है eleven by sixteen I naught, यानी एन की वैल्यू हमारी आ गई इलेवन। चेक कर लीजिए, बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया बेटा बढ़िया, इलेवन अगर आ गया तो बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ये थोड़ा सा हाँ इसमें चीजें सोचनी थी आपको, और बार-बार मैं आपसे कहता हूँ कि Moment of Inertia और इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं इनमें कुछ चीजों का आपको बहुत ध्यान रखें, जो ट्विस्टेड वाले होते हैं, मास चेंज हो रहा होता है, लेंथ या रेडियस चेंज हो रहा होता है और शिफ्टिंग हो रही है। Fine. Moment of inertia of a cylinder of mass m, length L and radius r about an axis passing through its center and perpendicular to the axis of the cylinder is I is equal to mr square by 4 plus L square by 12. Okay. If such a cylinder is to be made for a given mass of a material, then ratio L by R for it to have minimum possible I. भाई ये तो Physics का क्वेश्चन ही नहीं है। हाँ, बस आपको एक Physics के लिए ये यूज किया है इन्होंने, ये क्वेश्चन मैक्सिमा मिनिमा का है। हाँ जी, मैक्सिमा मिनिमा का क्वेश्चन है, ठीक है। अब जरा देख लेते हैं भाई क्वेश्चन होगा कैसे। इसमें Physics की कहानी कुछ नहीं लग रही है, बस आपको ये याद है मैथ्स में कि m is equal to cylinder का है आपसे, तो m is equal to pi r square L, ये आपका कांस्टेंट गिवन है बेटा, फिक्स मास के लिए ये कांस्टेंट गिवन है, ठीक है। और I आपको दिया हुआ है m r square by four plus L square by twelve, ये गिवन है, ठीक। तो आपके पास दो वेरिएबल है बेटा, एक आर है एक एल है। आप दो वेरिएबल में डील नहीं कर पाएँगे तो आपको पता है कि एक वेरिएबल दूसरे पे डिपेंडेंट है, तो बेटर ये है कि हम उसे चेंज कर लें, ठीक है। तो क्या करते हैं, आर स्क्वायर को यहाँ से गायब कर देते हैं, ठीक। तो आर स्क्वायर को गायब करने का मतलब क्या हो गया, देखिए एम आर स्क्वायर की जगह मैंने लिख दिया एम बाय, अच्छा एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे डेंसिटी भी आएगा, डी भी लिख लो, एम बाय पाई आर, वो वॉल्यूम लिख दिया था मैंने, ठीक है, M by pi R, O, O R square थोड़ी, M by pi L D, ये लिख दूँ, M by pi L D R square की जगह लिख दूँ और यहाँ फोर आ जाएगा, plus L square by twelve. ये मेरा Moment of Inertia आ गया, Moment of Inertia as a function of L. ये समझ में आ रहा है?
क्लियर है? M कांस्टेंट है। अब अगर मैं di by D L निकाल के, वैसे तो मुझे सेकंड डेरिवेशन भी चेक करना चाहिए, सेकंड डेरिवेटिव भी, बट अगर मैं इसको जीरो रख दूं तो मुझे पता है यहां पर या तो मैक्सिमा होगा या मिनिमा होगा, ये तो कंडीशन है। तो बस di by D L निकाल के जीरो रखो तो हो सकता है एक ही वैल्यू आए, वही आंसर होगा। क्लियर? तो भाई di by D L निकाल लेते हैं, तो m तो कांस्टेंट हो गया आपका। अच्छा, फिर यहाँ पे आप देखेंगे तो ये आपका आ जाएगा m by four pi d constant हो जाएगा, d by D L of L to the power minus one plus इसको डिफ्रेंशिएट कर देता हूं टू एल बाई ट्वेल्व। ये हमारा D I by D L आ गया और इसको हमने रख दिया है जीरो बेटा, मैक्सिमा मिनिमा की कंडीशन। तो यहां से आपको मिल गया m by four pi d, ये आपका आ गया minus one by L square, ठीक है जी, that is equal to minus L by six. Okay, check करो। तो अब m by four pi d, m by pi d कुछ लिखा था ना हमने, m by pi d is, ये रहा, m by pi d is r square L। तो मैं इसको लिख देता हूं r square L by four L square is equal to L by six. जरा चेक करो अपने एंड पे, एक एल से ये एल कट गया। ओके, हमें क्या चाहिए, एल बाई आर चाहिए। तो यहां से L square by R square is equal to कितना आ गया, एल स्क्वायर इधर गया सिक्स बाय फोर, ऐसा आ रहा है, L square by R square is six by four, ठीक है। और हमें चाहिए एल बाई आर, तो एल बाई आर हमारा आ गया under root six by four, कोई है? अच्छा एक बार और कहना, ठीक है ठीक है, थ्री बाई टू आ जाएगा, ऐसा ऑप्शन है हमारे पास। तो रूट थ्री बाई टू जो ऑप्शन है वही हमारा आंसर है, ठीक है, बिल्कुल सही बात है आपकी, बी जो आंसर है वही हमारा आंसर है। तो देखिए Physics लगी नहीं, मैक्सिमा मिनिमा का क्वेश्चन Physics में मिल गया आपको, क्लियर। और एक और लास्ट, ये देखिए एक क्वेश्चन ये रहा आपके पास।
Shown in the figure is a hollow ice cream cone. It is open at the top. If its mass is m, radius of its top capital R, capital R and height h, then its moment of inertia about its axis is. इस एक्सिस के अबाउट आपको moment of inertia निकालना है, ठीक है। अब बेटा अगर आप इसको कॉमन सेंस से करेंगे तो बड़े आराम से ये सॉल्व होगा। देखिए होता क्या है कि वैसे अगर आप देखें तो वेरिएबल है, तो यहाँ पर आप एक इस तरह की रिंग एज्यूम करेंगे, ये रिंग, ठीक है। अच्छा, मैं इसको एग्जैक्टली यहाँ नीचे उतार दे रहा हूँ, ये मैंने रिंग उतार ली है, ठीक है। चलिए अब एक और ले लीजिए, ये रिंग है, जस्ट अ मोमेंट, ये वाली रिंग है टॉप पे, बिल्कुल टॉप पे, इस टॉप वाले को भी ऐसे उतार लीजिए, और बहुत सारी रिंग अगर आप इस तरह उतारते चलेंगे तो नीचे क्या मिल जाएगा आपको एक। So this system is equivalent to disc of radius capital R and mass M. वो दिख आपको कोन रहा था, बट अगर आपने उसकी स्लाइसेस काटी, बहुत सारे रिंग होंगे और रिंग को सबको एक प्रेस कर दीजिए, तो ये आपकी एक आर रेडियस की डिस्क बन जाएगी बेटा, ठीक है। एक आर रेडियस की डिस्क बन जाएगी इस तरह से, और इसका आपको moment of inertia पता होता है क्या होता है बेटा। ये रेडियस आर है, ये मास एम है, ये आपका आ जाएगा M R square by two. अगर कोई ऐसा ऑप्शन आपके पास है तो वही आपका आंसर है, बिल्कुल ए ऑप्शन है आपके पास। फाइन। तो ये, आ, कुछ कॉमन सेंस के क्वेश्चन, कुछ मेहनत कराने वाले, कैलकुलेशन वाले, ऐसा नहीं कि कोई क्वेश्चन ऐसा हो जो आपसे हो ना सके, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं था ये, ठीक है। तो एक और अच्छा टॉपिक जिससे जनरली क्वेश्चन मिलता है, गारंटी तो नहीं लूँगा बेटा, लेकिन हाँ centre of mass, moment of inertia, ये दोनों ऐसे, अ, टॉपिक हैं जिनसे जनरली क्वेश्चन मिल जाते हैं। अ, moment of inertia तो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि अगर आप कोई भी रोटेशन का क्वेश्चन करेंगे तो उसमें आपको मिलना ही मिलना है moment of inertia, वहाँ आपको यूज करना ही करना हो, ठीक है। तो यहाँ पर इसको कंप्लीट करते हैं, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ।